नमस्कार, मैं हूँ शगुन। study IQ के Akashvani कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने बीते हफ्ते की वे जरूरी खबरें पेश कर रहे हैं जिनसे परीक्षा में सवाल पूछे जा सकते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि Akashvani की सभी वीडियो अपडेट्स के लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। Lokpal. बीते दिनों आरटीआई के रिप्लाई में एक चौंकाने वाली बात सामने आई है। दरअसल एक आरटीआई के जवाब में पता चला है कि पिछले तीन सालों में जब से Lokpal का गठन हुआ है, तब से किसी भी पब्लिक सर्वेंट जिस पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं, प्रोसिक्यूशन सैंक्शन नहीं किया जा सका है। इस खबर के मद्देनजर हमारे लिए Lokpal संस्था के बारे में जानना जरूरी है। Lokpal स्वतंत्र भारत में अपनी तरह का पहला संस्थान है जिसे Lokpal और lokayukta अधिनियम 2013 के तहत गठित किया गया है। इसका काम इस अधिनियम के दायरे में आने वाले सार्वजनिक पदाधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच करना है। गौरतलब है कि भारत भ्रष्टाचार के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन का एक हस्ताक्षर करता है। इस कानून को पारित करके भारत ने कन्वेंशन का पालन किया है। Lokpal में एक अध्यक्ष और आठ सदस्य होते हैं। इनमें चार न्यायिक सदस्य और चार गैर न्यायिक सदस्य शामिल होते हैं। Lokpal के पहले अध्यक्ष न्यायमूर्ति pinaki chandra ghosh हैं। Lokpal में तलाशी और जब्ती की शक्ति के साथ ही साथ प्रारंभिक जांच, संपत्ति की कुर्की की शक्ति और भ्रष्टाचार के उन्मूलन के लिए अन्य कदम उठाने के मकसद से सिविल प्रोसीजर कोड के तहत शक्तियां भी शामिल हैं। देखते हैं अगली खबर। The climate pledge. Tech mahindra समेत पंचानवे नए सिग्नेटरीज ने Climate Pledge पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। Climate Pledge का मकसद पेरिस समझौते को 10 साल पहले हासिल करना है। साथ ही 2040 तक net zero carbon हासिल करना है। Climate Pledge को साल 2019 में अमेज़न और ग्लोबल ऑप्टिमिज्म ने मिलाकर स्थापित किया था। इसमें क्लाइमेट क्राइसिस को क्लाइमेट एक्शन में तब्दील करने की कोशिश की गई है। आपको बता दें कि पेरिस समझौता इतिहास में पहली बार जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए दुनिया भर के देशों को एक समझौते पर यूनाइट करता है। ये जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए एक लीगली बाइंडिंग अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरणीय समझौता है। इसे लागू 4 नवंबर 2016 को किया गया था। इसका मकसद वैश्विक तापन को 2 डिग्री सेल्सियस से नीचे तक सीमित करना है। विशेष तौर पर पूर्व औद्योगिक काल के मुकाबले 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करना।
मानवीय गतिविधियों के ज़रिए होने वाली ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को उस सीमा तक सीमित करना, जहाँ तक पेड़ों, मिट्टी और महासागरों द्वारा प्राकृतिक तरीके से अवशोषित किया जा सके। इसके अलावा समझौते में क्लाइमेट फाइनेंस के ज़रिए अमीर देश गरीब देशों को नवीकरणीय ऊर्जा के साधनों को अपनाने के लिए मदद करने की बात की गई है। देखते हैं अगली खबर। Sample registration system statistical report 2019। Office of registrar general and census commissioner ने srs स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट 2019 जारी कर दी है। हम इसके ज़रूरी आंकड़ों पर गौर करेंगे। राष्ट्रीय स्तर पर क्रूड बर्थ रेट 19.7 है। 2018 के मुकाबले इसमें 0.3 पॉइंट्स की गिरावट देखने को मिली है। सबसे ज़्यादा क्रूड बर्थ रेट बिहार का 25.8 है। सबसे कम क्रूड बर्थ रेट केरल में 13.5 है। राष्ट्रीय स्तर पर 2019 में आईएमआर यानी इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट 30 दर्ज की गई है। सबसे ज़्यादा आईएमआर मध्य प्रदेश में 46 और सबसे कम केरल में 6 दर्ज की गई है। 2019 में राष्ट्रीय स्तर पर टीएफआर यानी टोटल फर्टिलिटी रेट 2.1 दर्ज की गई है। सबसे ज़्यादा टीएफआर बिहार में 3.1 दर्ज की गई है। जानते हैं अगली खबर। Joseph Baptista. 17 मार्च को Joseph Baptista की जयंती है। उनका जन्म 17 मार्च 1864 को मझगांव बॉम्बे में हुआ था। वे ब्रिटिश काल में बॉम्बे ईस्ट इंडियन पॉलिटिशियन थे। उन्हें काका की उपाधि भी दी गई थी। वे बाल गंगाधर तिलक द्वारा शुरू किए गए होम रूल लीग के प्रथम अध्यक्ष थे। आपको बता दें कि होम रूल लीग की मूल योजना एनी बेसेंट द्वारा बनाई गई थी, लेकिन अप्रैल 1916 में बाल गंगाधर तिलक ने पूना में इसकी शुरुआत की। इसके पाँच महीने बाद एनी बेसेंट ने सितंबर 1916 में अपनी लीग की स्थापना की, जहाँ तिलक की होम रूल लीग का कार्यक्षेत्र कर्नाटका, महाराष्ट्र, बंबई को छोड़कर मध्य प्रांत और बरार था। वहीं शेष भारत एनी बेसेंट के कार्यक्षेत्र में था। देखते हैं अगली खबर। ग्रीन ट्रायंगल। मेडागास्कर में एक ग्रीन ट्रायंगल का शुभारंभ किया गया। इसे महात्मा गांधी के नाम पर रखा गया है। इसे मेडागास्कर की राजधानी एंटानानारिवो में भारतीय एम्बेसडर अभय कुमार और वहाँ के मेयर के द्वारा इनॉग्रेट किया गया था। गौरतलब है कि मेडागास्कर में गुजरात से संबंधित बहुत सारे लोगों का डायस्पोरा निवास करता है।
महात्मा गांधी गुजरात के पोरबंदर से ताल्लुक रखते थे। उनके नाम पर ग्रीन स्पेस का उद्घाटन पूरी तरह से जायज है। इस मौके पर भारतीय एम्बेसडर ने महात्मा गांधी के famous quote, Earth provides enough to satisfy every man's needs but not every man's greed, यानी पृथ्वी मनुष्य की जरूरतों के लिए पर्याप्त संसाधन मुहैया कराती है, लेकिन लालच के लिए नहीं, का जिक्र किया। ये ग्रीन स्पेस महात्मा गांधी के इसी दर्शन पर आधारित है, जिसमें उपभोक्तावाद यानी कंज्यूमरिज्म को कम करना, प्रकृति का सम्मान करना और सतत विकास का लक्ष्य रखना आदि शामिल है। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की कुछ विशेष खबरें। मिलती हूँ कल आपसे इसी समय। नमस्कार।